हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ डॉक्टर शुतित बुसामिय और आप सभी का सवागत करता हूँ अपने यूट्व चैनल वेट मंत्रा में फ्रेंड्स मैं आ रहे हैं कैसी वीडियो लेकर क्या हूँ ऐसी बीमारी के बारे में आपको डॉक्स में बताने जा रहा हूं जो कि बहुत मस्स्व जाते हैं उसकी बीमारी है और इससका क्यारेजन है क्या किसंटम्स हैं जो को आज डिसकूपर करेंगे आइए पने तो फ्रेंड्स जैसा कि वीडियो में देख सकते हैं कि यहां पर डॉक की ओर ल semesteraway तीमें गंब समय साथ में लिप्स के उपर cauliflower like growth आपको दिखाए दे रहे हैं multiple cauliflower like growth है और ये होते हैं papillomatis growth और ये papilloma virus की वज़े से ऐसा हुआ है dog में और ये dog में एक से दूसरे dog में बहुत जल्दी से फैलती है साथ में ही highly contagious होती है अगर dog जो है एक से ज्यादा dog एक ही बरतन में पानी पी रहे हैं खाना खा रहे हैं तो उसमें ये बिमारी एक dog से दूसरे dog में फैल जाती है ये बिमारी mostly dogs में asymptomatic रहती है और इसका कोई खासा कोई असर नहीं पड़ता है dog की health पर जब तक की dog की जो papillomatis growth है और या फिर जिनको wart कहते हैं उनमें secondary bacterial infection ना हो जाए उसमें किसी sharp object से चोट लग जाती है और उ painful और swelling होने की वज़े से वहाँ पर problem हो सकती है और इसका एक homeopathic treatment होता है जिस पर आप homeopathic medicine आती है थूजा जो की 200 potency की होती है या फिर एक और आती है जिसको हम बोलते है वार्ट गो इस medicine को आप 10-10 बूंदे सुबा दो पर और शाम को dog को दे सकते हैं और इसके वार्ट पर तो friends अगर हमारे ये वीडियो पसंद आया तो please वीडियो को like करें और share करें और साथ में हमारे चैनल को subscribe करें thank you very much